तो हम लोग आज शुरू करते हैं एक टॉपिक जो है ग्रोथ का क्या महत्व है। ग्रोथ का मतलब उत्पादन का बढ़ना, ये होता है। और जितने भी हमारे आर्थिक उद्देश्य हैं, सबसे पहले क्या जरूरी है? ग्रोथ। अगर उत्पादन में वृद्धि नहीं हुई है तो फिर बाकी उद्देश्य की प्राप्ति नहीं होगी। ग्रोथ जरूरी है लेकिन पर्याप्त नहीं है। पर्याप्त कंडीशन क्या है? ग्रोथ का वितरण। तो जब भी आप बात करते हैं ग्रोथ की तो वर्ड आता है जीडीपी ग्रोथ। तो मैंने आपसे पहले क्लास में कहा था कि इकोनॉमिक्स में एक ही चीज है जिसके आसपास सब कुछ घूमता है और वो क्या है? उत्पादन। इसके अलावे कुछ भी नहीं है। और उत्पादन का दो रूप है, उत्पादन का मतलब आय, आय का मतलब व्यय। तो मैं पहले दो चीजें आपको डिस्कस कर दूं। ठीक है, याद है वर्ड साधन लागत और बाजार मूल्य। उत्पादन के कितने साधन? चार हैं। तो क्या है? तो लैंड है, लैंड के लिए क्या पे करते हो? किराया। उसके बाद है लेबर के लिए क्या पे करते हो? मजदूरी। उसके बाद पूंजी के लिए ब्याज, और प्रॉफिट किसको जाता है, लाभ किसको जाता है, ये पढ़ चुके हैं। तो मैं रिकॉल कर रहा हूं। तो मान लो हमने इस साल अपने देश में एक पेन बनाया और इस पेन बनाने में इन चारों का योगदान है, सबको हमने दो रुपया पे किया। पेन तैयार है। अब इसका लागत कितना हो गया? इसको हम लोग क्या कहेंगे? साधन लागत। क्या कहेंगे हम लोग? साधन लागत, यानी फैक्टर कॉस्ट। लेकिन जब ये बाजार में आएगा बिकने के लिए तो सरकार बीच में क्या लगा देगी? टैक्स लगा देगी। तो सरकार ने टैक्स दो रुपया लगा दिया, तो इसका बाजार मूल्य कितना हो गया? देखिए दस। तो बाजार मूल्य और क्या कहोगे? बाजार मूल्य और साधन लागत दोनों एक ही चीज है, अलग है, अलग अलग है। कौन बड़ा होगा? बाजार मूल्य। ठीक है, चूंकि बाजार मूल्य में टैक्स भी इंक्लूड है। ठीक है, ये किस तरह का टैक्स होगा ये आगे पढ़ोगे। ये कहते हैं अप्रत्यक्ष कर, जो वस्तु एवं सेवाओं पर लगाई जाती है। और एक होता है प्रत्यक्ष कर, डायरेक्ट टैक्स, जो आपके इनकम और प्रॉफिट पर लगाया जाता है। अब चूंकि हम इंडिया के लेवल पर जा रहे हैं तो फैक्टर कॉस्ट से बाजार मूल्य पे आना हो तो क्या करोगे? अरे साधन लागत से अगर बाजार मूल्य पे आना हो तो क्या करोगे? टैक्स पे ऐड करोगे। लेकिन ये टैक्स कौन सा होता है? अप्रत्यक्ष कर, जिसको इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं। तो मैं एक इक्वेशन बना रहा हूं, इक्वेशन बना रहा हूं, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यानी साधन लागत, साधन लागत यानी फैक्टर कॉस्ट, और इसमें हम क्या जोड़ेंगे? अप्रत्यक्ष कर, ठीक है। लेकिन उसमें हमेशा देखोगे हम लोग क्या वर्ड यूज करते हैं? Net, net indirect tax. Net का मतलब क्या हुआ? Tax minus subsidy, tax minus subsidy.
ये हमेशा यूज होता है। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? बाजार मूल्य, बाजार मूल्य में। अब सब्सिडी क्या है पहले ये समझो। तो सब्सिडी जो है किसको दिया जाता है सरकार के द्वारा? गरीबी रेखा के नीचे है। तो सब्सिडी अपने आप में ये क्या है? डिबेट का मसला है, क्योंकि बहुत से लोग सब्सिडी के फेवर में, ये सब्सिडी होना चाहिए, उनके अपने तर्क हैं। बहुत से लोग सब्सिडी के खिलाफ है, उनके भी अपने क्या हैं, तर्क हैं। तो ठीक है, दोनों एक दूसरे के बात से सहमत नहीं हो सकते हैं, लेकिन आप एक दूसरे के तर्क को गलत नहीं कर सकते हो। तो क्या होता है कि ये टैक्स संबंधित है, अप्रत्यक्ष कर, जिसके बारे में कहा जाता है ये प्रतिगामी होता है, यानी जो गरीब लोग हैं उनसे सरकार ज्यादा रेट पे टैक्स लेती है और अमीर लोगों से कम रेट। ये गलत है। तो इसलिए उस आगे पढ़ोगे सरकार के पास भी कोई विकल्प नहीं है। तो सरकार की ये मोरल ड्यूटी है कि टैक्स चूंकि गरीबों से ज्यादा रेट पे लिया गया तो उनको लॉस है, तो इसकी वो क्या करे, भरपाई करे। तो इसलिए सरकार क्या देती है, सब्सिडी। सब्सिडी एक तरह का निगेटिव टैक्स है। तो टैक्स में सरकार पब्लिक से लेती है ना, तो सब्सिडी में क्या करी है, पब्लिक को अपने जेब से देती है और बिल्कुल सही लोगों को देती है जिनको जरूरत है, जो गरीबी रेखा के नीचे है। इसलिए देखोगे जब ग्रोथ रेट वगैरह पढ़ोगे तो हमेशा क्या वर्ड होता है, नेट इनडायरेक्ट टैक्स, मतलब टैक्स माइनस सब्सिडी, याद रहेगा। तो साधन लागत या फैक्टर कॉस्ट से जब हम बाजार मूल्य पे जाएंगे तो क्या करेंगे, किसको ऐड करेंगे, नेट इनडायरेक्ट टैक्स, यानी शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, याद रहेगा हमेशा नेट। अब हम लोग बात शुरू करें, सबसे पहला जीडीपी सुना होगा, जब भी देखो किसकी चर्चा होती है, जीडीपी। तो जीडीपी क्या है, प्रोडक्शन, और प्रोडक्शन के आसपास ही सब कुछ घूमता है। तो जीडीपी किसको कहते हैं, पहले तो आप जो है दो लाइन लिख लो, जीडीपी होता क्या है, सकल घरेलू उत्पाद। एक साल के दौरान किसी भी देश के, किसी भी देश के घरेलू क्षेत्र के भीतर, घरेलू क्षेत्र, इसको अंग्रेजी में लिख लो डोमेस्टिक टेरिटरी, घरेलू क्षेत्र के भीतर उत्पादित वस्तु एवं सेवाओं के मूल्य को हम क्या कहते हैं, सकल घरेलू उत्पाद। अब आप देखें आपने क्या लिखा है, क्या लिखा है आपने, यह नहीं लिखा है कि किसी एक देश की सीमा के भीतर। अगर आप लिखते हैं कि किसी एक देश की सीमा के भीतर तो टेक्निकली ये गलत है। अगर आप लिखते हैं किसी एक देश के भौगोलिक सीमा के भीतर तो वो भी गलत है। अगर आप लिखते हैं किसी एक देश के राजनीतिक क्षेत्र के भीतर, वो भी क्या है, गलत है। तो करेक्ट वर्ड क्या है, घरेलू सीमा या डोमेस्टिक टेरिटरी। अब ये क्या है, क्या तो बात की बात है।
जीडीपी से हम मापना क्या चाहते हैं? तो कहा जाता है कि कोई भी अर्थव्यवस्था कैसा परफॉर्म करी है तो परफॉर्मेंस का जो सूचक होता है उत्पादन होता है, उत्पादन होता है। तो एक देश कैसा परफॉर्म कर रहा है ना, उसका ये बेस्ट इंडिकेटर माना जाता है जीडीपी। यानी जीडीपी में हम उन सब चीजों को लेते हैं जो हमारी इकोनॉमी के परफॉर्मेंस का सूचक है। कौन समझ आ रहा है? इसलिए हमेशा किसकी बात होती है? जीडीपी। तो ये घरेलू सीमा होता क्या है, मैं एक एक चीज प्रूव कर रहा हूं। अब आइए देखिए, सबसे पहले आइए, ये भारत का नक्शा है, ठीक है, भारत का नक्शा है। तीन तरफ से क्या है? समुद्र है। तो भारत के भीतर जो उत्पादन हो रहा है वो तो है ही, जीडीपी में आ गया ही। लेकिन कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पे उत्पादन भारत से काफी दूर हो रहा है, यहां हो रहा है, यहां हो रहा है, लेकिन वो भारत के जीडीपी का हिस्सा है। और कुछ केस है, एक केस है जहां उत्पादन भारत के भीतर हो रहा है लेकिन भारत के जीडीपी में नहीं आता है। फिर से आप देखिए, यह भारत का नक्शा है, नक्शा है, और यहां पे भारत के भीतर जो उत्पादन हो रहा है वो तो आएगा ही, लेकिन कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पे उत्पादन भारत के धरती से काफी दूर हो रहा है लेकिन वो भी भारत के जीडीपी का हिस्सा है। और एक केस है जहां पे उत्पादन भारत के भीतर हो रहा है लेकिन वो भारत के जीडीपी में नहीं आता है। तो एक तो ये चीज एक एक करके मैं बता रहा हूं। सबसे पहले कुछ कंफ्यूजन, कंफ्यूजन। अब जैसे ये साइड कौन सा है? अरब सागर है, और ये साइड बंगाल खाड़ी। तो एक आप पढ़ोगे कंसेप्ट आता है कि समुद्र तट से 12 नॉटिकल माइल, 12 क्या कहोगे? नॉटिकल माइल। समुद्र वगैरह में किससे मेजरमेंट होता है? नॉटिकल माइल, या एयर में भी। अब ये जो है करीब किलोमीटर में होता है 22 किलोमीटर, तो 22 होता है, तो मैं नॉटिकल माइल बोल रहा हूं, ठीक है। अब ये 12 नॉटिकल माइल तक क्या है, इसको जीडीपी से कोई लेना देना नहीं है। ये भारत का समुद्री क्षेत्र है, समुद्री सीमा है, और ये बहुत बड़ा समुद्र, तो कोई भी जहाज, चाहे भारत का हो या भारत के बाहर का हो, अगर वो इस क्षेत्र में इंटर करता है तो भारत के कोस्ट गार्ड से परमिशन लेना पड़ेगा, नहीं तो उसको पकड़ा सकता है या शूट किया सकता है। इसका सिर्फ सुरक्षा के दृष्टिकोण से इसका महत्व है। ये समझ में आ गया? 12 नॉटिकल माइल या 22 किलोमीटर, इसका जीडीपी से कोई लेना देना नहीं है। ये सिर्फ क्या है, इसको बोलते हैं वाटर टेरिटरी, समुद्री सीमा है, ठीक है। उसके बाहर से अगर कोई जहाज आ रहा है तो फिर उसको कोस्ट गार्ड से परमिशन की जरूरत नहीं है। इसके अलावा जो सबसे मेन है, जो अंतरराष्ट्रीय जो हमारा समझौता है उसके हिसाब से कि समुद्र तट से 200 नॉटिकल माइल, याद रहेगा ये 200 नॉटिकल माइल, इसे डिक्लेयर किया गया है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन।
समुद्र तट से 200 नॉटिकल माइल क्या डिक्लेयर किया गया है? एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। यानी अच्छा इसमें ये बारह भी क्या है, इंक्लूड है। यानी ये जो क्षेत्र है ना, ये इस पे जो भी संपदा है, संपदा क्या बोलते हैं उसको, रिसोर्सेज है, उस पे भारत का ही अधिकार है। नहीं समझ में? इसमें उत्पादन का काम कौन करेगा? भारत करेगा। एक्सक्लूसिव राइट है उत्पादन का, किसको? भारत को, हर एक देश के है। इसलिए देखोगे बॉम्बे हाई कहां है? बॉम्बे हाई जो है वो कहां है? समुद्र में है ना, लेकिन वो 200 नॉटिकल माइल के, इसलिए भारत वहां उत्पादन कर रहा है, वहां कोई दूसरा देश इंटर नहीं कर सकता है। तो ये भी भारत का ही, इसमें जो भी उत्पादन होता है वो भारत में ही उत्पादन माना जाता है। याद रहेगा 200 नॉटिकल माइल। अब इसमें प्रॉब्लम क्या हो सकता है, क्योंकि समुद्र से संबंधित हमारे अंतरराष्ट्रीय क्या है, कानून है। अब दो कंट्री है, कंट्री ए और ये है कंट्री बी, तो दोनों के लिए क्या है, यह अधिकार है ना, लेकिन दोनों के बीच की दूरी सिर्फ 300 नॉटिकल माइल है, तब क्या होगा? तब तो प्रॉब्लम होगा। ये भी क्लेम करेगा 200 नॉटिकल माइल और वो भी क्लेम करेगा, यानी ये कहेगा कि यहां तक मेरा है 200 नॉटिकल माइल, और ये क्या कहेगा, यहां तक मेरा है। तो इस एरिया पे दोनों क्लेम करेगा ना, तो जरूरी है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो। तो इसलिए इस संदर्भ में देखोगे कि दोनों देश मिलकर के क्या करते हैं, अपना एग्रीमेंट करते हैं, जिससे किसी तरह का कोई टकराव ना हो। तो 200 नॉटिकल माइल और 12 नॉटिकल माइल दोनों अंतर समझ आ गया। 12 नॉटिकल माइल क्या है, उसका जीडीपी से कोई लेना देना नहीं है। जीडीपी से लेना देना किसका है, 200 नॉटिकल माइल, क्योंकि भारत का क्या वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, और भारत को पूरा अधिकार है उस क्षेत्र में क्या करे, उत्पादन करे। कल को तेल मिले, कल को क्या मिले, गैस मिले, या मछुआरे मछली पकड़े। मछली पकड़ना भी क्या है, उत्पादन है, ध्यान रखिएगा। क्या मछली पकड़ना उत्पादन हुआ? बिल्कुल हुआ। तो ये भारत को पूरा अधिकार है। I hope अभी तक क्लियर है। कहीं भी डाउट हो बिल्कुल, क्योंकि मैं इतना डिटेल पढ़ा रहा हूं कि आपको डाउट नहीं होगा। ये टॉपिक कंफ्यूजिंग क्यों है देखो, क्योंकि हर एक टीचर का पढ़ाने का तरीका अलग है, और मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सब गलत नहीं। अब जैसे पहला टीचर कहता है कि टू प्लस टू फोर होता है, सही है। दूसरा कहता है नहीं थ्री प्लस वन फोर होता है, वो भी सही है। तीसरा कहता है कि फाइव माइनस वन क्या होता है, फोर होता है, वो भी सही है। I hope अभी तक क्लियर है। तो जीडीपी पहले देखो, मैं फिर से नहीं, तो मान के चलो ये भारत का क्या है, भारत का क्षेत्र है जहां पे भारत का शासन है। अब जीडीपी से हम क्या करना चाहते हैं, फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, जीडीपी ये देखता है कि वो इकोनॉमी कैसा परफॉर्म कर रही है। और जब भी हम किसी कंट्री के परफॉर्मेंस को मापते हैं तो उत्पादन क्राइटेरिया है। तो जीडीपी में सिर्फ उन्हीं सब चीजों को हम लेते हैं जिसका भारत के उत्पादन से क्या है, संबंध है, भारत की उत्पादन करने की क्षमता को बताता है। अब मैं ले रहा हूं वो सारे केसेस जहां उत्पादन भारत से काफी दूर हो रहा है। आपको बताना है क्या यह भारत के उत्पादन करने की क्षमता को बता रहा है। केस फर्स्ट। अब जैसे यहां पे मुंबई, मुंबई तो सुना होगा। अब मुंबई से एयर इंडिया, एयर इंडिया उड़ा, वो भी उत्पादन कर रहा है किस चीज का? सर्विस का ना। और यहां से उड़ा और गया, यहां से लंदन गया। देखो मैप सही नहीं है, उसे मत देखना, मैं लंदन मतलब समझने के लिए। तो लंदन जब गया तो क्या 200 नॉटिकल माइल क्रॉस कर गया? बिल्कुल। लंदन से न्यूयॉर्क गया और फिर न्यूयॉर्क से मुंबई आ गया। अरे मैप गलत है, बस इंटेंशन समझ लो। तो यहां जो है भारत का एयर इंडिया जो है ये उत्पादन कर रहा है किस चीज का? सर्विस का। तो क्या ये भारत के भीतर या भारत से बहुत दूर? अरे अमेरिका जाने में डायरेक्ट फ्लाइट को 18 घंटा लगता है, बहुत दूर है। लेकिन क्या ये भारत की उत्पादन करने की क्षमता को बताता है? एयर इंडिया जो उत्पादन कर रहा है सेवाओं का, क्या ये भारत के उत्पादन करने की क्षमता को बता रहा है? हाँ या ना? इसको लेना चाहिए कि नहीं? लेना चाहिए कि नहीं? फिर मैं रिपीट कर रहा हूं कि जीडीपी से बेसिकली हम क्या मेजर करते हैं? How well economy has perform, कैसा आपकी इकोनॉमी परफॉर्म कर रही है। और जब हम परफॉर्मेंस को मापेंगे तो प्रोडक्शन के टाइम में। तो ये जो एयर इंडिया सेवाओं का उत्पादन कर रहा है, क्या ये भारत की उत्पादन करने की क्षमता को बता रहा है? हाँ या ना? लेना चाहिए कि नहीं? बिल्कुल। तो ये भी जीडीपी में आता है, ये भी जीडीपी ले आता है। अब यहीं से क्रॉस चेक हो जाएगा, ऑनलाइन वाले एकदम शांत पड़े हुए। अगर आप कहते हैं कि जीडीपी का मतलब किसी एक देश के सीमा के भीतर, तब तो ये नहीं आएगा, तब नहीं आएगा, गलत आपका आंसर। अगर आप कहते हैं किसी एक देश के भौगोलिक क्षेत्र के भीतर, तब ये नहीं आएगा, नहीं आएगा, आंसर आपका गलत हो जाएगा। अगर आप कहते हैं किसी किसी देश के राजनीतिक क्षेत्र के, जहां तक हमारा पॉलिटिकल फ्रंटियर है, हमारा शासन है, उसके भीतर, तभी नहीं आएगा ना, तो तीनों गलत हो जाएंगे। और 90% केस में मैं ये देखता हूं, छात्र यही लिखते हैं, उनके नोट में यही लिखा हुआ है कि किसी देश के सीमा के भीतर, ठीक है। तो क्या होता है कि देखिए, जो फिर क्वेश्चन चेक करते हैं ना, जो मेंस लिखोगे तो जो चेक करते हैं वो सारे क्या होते हैं, अपने फील्ड के मास्टर होते हैं। जब मुझे इतनी समझ है तो वो तुरंत आपको सारे मार्क्स काट लेंगे। इसका मतलब आपका फंडामेंटल ही रॉन्ग है। और उम्र बढ़ने के साथ साथ हम लोग तो थोड़ा सा लिबरल हैं, नंबर भी दे देंगे। हम लोग बोलते हैं बचपन में पेन और स्याही का नंबर है, अरे स्याही में तो इंक जो है वो खर्चा हो उसका नंबर मिलता था, वो सीधे क्या करते हैं, नंबर काट लेते हैं। और उम्र बढ़ने के साथ साथ आदमी ज्यादा रफ एंड टफ हो जाता है इस मामले में। तो बहुत से केस में देखता हूं कि छात्र कहते हैं कि इस बार पेपर तो बहुत अच्छा हुआ था, लेकिन मार्क्स नहीं आए। इससे खराब पेपर पिछले साल हुआ था लेकिन मार्क्स ठीक ठाक था। तो बेसिकली आपका असेसमेंट गलत है, आपको लगता है कि आपने सही लिखा है जबकि आपने गलत लिखा है। जब आपको जीडीपी का नहीं मतलब है तो जीडीपी का थीम क्या है आप क्या समझेंगे? जीडीपी का थीम क्या है, पर्पस क्या है जीडीपी? जीडीपी क्या करना चाहता है कि हमारी इकोनॉमी कैसा परफॉर्म करे, यही ना। तो जो भी चीजें हमारे इकोनॉमी के परफॉर्मेंस का सूचक होगा वो हम लेंगे। और प्रोडक्शन के टर्म में चाहे प्रोडक्शन देश के भीतर हुआ या तो ये आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा, लेकिन ये तभी आएगा जब आप क्या लिखेंगे वर्ड, घरेलू सीमा यानी डोमेस्टिक टेरिटरी। अब this point is clear. तो लेना चाहिए कि नहीं? ठीक है, सत्येंद्र ने कहा लेना चाहिए, बिल्कुल सही है। अब अगला उदाहरण ले लीजिए। अब एयर इंडिया के बदले इंडियन शिपिंग कॉर्पोरेशन, पानी वाला जहाज, तो कहा जाता है पानी वाला जहाज और ट्रक का कोई भरोसा नहीं है, जहाँ का मिल जाएगा पैसेंजर, पैसेंजर नहीं, सामान वहीं चला जाएगा। तो मुंबई के बंदरगाह से निकला और छह सात महीना पूरा घूम करके फिर वापस पहुँच गया। ये क्या कर रहा है? सामान ढो रहा है ना, भारत के भीतर या भारत के बाहर। ये इंडियन शिपिंग कॉर्पोरेशन है, भारत की कंपनी है, ये उत्पादन कर रही है किस चीज का? अरे सेवाओं का, भारत के भीतर या भारत के बाहर? बाहर। क्या ये भी भारत की उत्पादन करने की क्षमता को बता रहा है? हाँ या ना? बिल्कुल बता रहा है। क्या इसे भारत के जीडीपी में लिया जाना चाहिए? हाँ या ना? लेकिन कब लोगे? जब आप वर्ड क्या यूज करेंगे? घरेलू क्षेत्र। अब समझ आ गया। अब अगला ये फिशिंग वेसल, मछली पकड़ने वाले जो जहाज होते हैं ना, तो नॉर्मली हम लोग तो देखते हैं गाँव देहात में वो छोटा छोटा नौका होता है, जबकि बड़े बड़े जो जहाज होते हैं, और इसमें तो सबसे बड़ी समस्या हो रही है अभी पूरे वर्ल्ड में चाइना को लेकर के। चाइनीज तो पता ही है, उसे देखने में व्हाइट है, हैं तो जानवर, सब कुछ खाते हैं। चाइनीज के साथ अगर बैठ जाओ ना तो वहाँ पे आप खाना नहीं खा पाओगे। उनका फेवरेट खाना है दो ब्रेड के बीच में मेढक डाल के। तो चाइनीज जो है ना अपने पड़ोसी देश को क्या करता है, लोन देता है, और फिर जो है चाइनीज के लोन के दबाव में आ गया, फिर वो आर्थिक दबाव तो पता ही आपको। अब चाइनीज जो बड़े बड़े क्या कहोगे, अब जैसे समुद्र के तट पे जो होता है तो जो मछुआरे होते हैं उनका जीविका का साधन वही है ना, मछली पकड़ते हैं। अब वहाँ पे आ गए हैं बहुत देश में चाइना के बड़े बड़े जहाज, इतने बड़े बड़े जहाज हैं कि एक ही बार में समुद्र का समुद्र साफ कर देते हैं। तो वहाँ जो समुद्री तट पे रहने वाले जो लोग हैं वो बहुत नाराज हैं, किससे? इन सब चीजों से कि हमारी रोजी रोटी, हमारी सरकार का जो इसमें रिस्पॉन्स है, ठीक है, वो चाइना ने छीन लिया। तो बहुत तरह का, क्यों मैं कह रहा हूँ कि चाइना के ऊपर दुनिया का भरोसा क्या हो रहा है, भारत कभी भी ऐसा नहीं करेगा, अना किया उसने। तो ये सब चीजें हैं। तो देखो 200 नॉटिकल माइल तक तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तो हमारा क्षेत्र है, वहाँ तक तो मछली उसके बाद शुरू हो जाता है समुद्री सीमा, इंटरनेशनल वाटर, मतलब अंतर्राष्ट्रीय जिसको कहते हैं। तो उसमें भी लोग जाते हैं और कभी कभी देखते होंगे कि भारत के मछुआरे समुद्र क्रॉस करके अपना एरिया छोड़ के श्रीलंका चले गए मछली पकड़ने, तो उधर वाले इधर आ जाते हैं, इधर वाले दोनों एक दूसरे को पकड़ लेते हैं। अब बीच समुद्र में इतना पानी होता है कि क्या पता चलेगा कि यहां तक इंडिया, उसके बाद श्रीलंका है। यही चीज भारत पाकिस्तान के बीच है। तो भारत के जो मछुआरे हैं जब अंतर्राष्ट्रीय जल सीमा में जाके क्या करते हैं, मछली पकड़ते हैं, तो क्या उसे भी भारत के जीडीपी में लिया जाए, हां या ना? हां या ना? बिल्कुल। मछली पकड़ने का मतलब उत्पादन है। मछली का क्या हुआ? ये तीन केस याद रहेगा। यानी तीन केस में क्या होता है कि उत्पादन भारत से काफी दूर हो रहा है, लेकिन फिर भी उसे हम जीडीपी में क्यों लेते हैं? क्योंकि हमारी उत्पादन करने की क्षमता को बताता है। याद रहेगा। अब आइए एक केस, एक केस जहां पे उत्पादन भारत के भीतर हो रहा है, भारत के भीतर हो रहा है। यह भारत का नक्शा है और उत्पादन यहां हो रहा है, लेकिन वो भारत के जीडीपी में नहीं आता है। ये कौन सा है? जो भारत में अन्य देशों के क्या है, दूतावास हैं, दूतावास हैं। अब दिल्ली में तो एक एरिया है जहां पे क्या देखोगे, अमेरिका का दूतावास है, उसके बाद सब देश का है। तो दूतावास वाला जो एरिया है वियना समझौता के हिसाब से, अब जैसे दिल्ली में अमेरिकन दूतावास है, तो वो जो पूरा एरिया है ना, है वो जमीन कहां? भारत में, लेकिन बेसिकली वो जमीन अमेरिका का माना जाए, यानी अमेरिका का इंटीग्रल पार्ट है वो। और उस क्षेत्र में भारत की फौज या सेना या पुलिस इंटर नहीं कर सकती है। तो वहां जो उत्पादन होता है अमेरिकन दूतावास में किस चीज का उत्पादन होता है? वीजा के लिए। जब हम अमेरिका जाने की कोशिश करते हैं तो वीजा के लिए अप्लाई करते हैं, तो वीजा का क्या होता है, फी होता है ना। तो वीजा का क्या करते हैं वो लोग, सेवाओं को उत्पादन करते हैं। तो वहां पे जो भी अमेरिकन एम्बेसी में जितना भी उत्पादन हो रहा है वो इंडिया के जीडीपी में नहीं आएगा, बल्कि अमेरिका के जीडीपी में आएगा। पॉइंट ना? तो ठीक उल्टा कर दो, अमेरिका में भी तो भारत का दूतावास है, तो वहां जो उत्पादन हो रहा है किस चीज का, फिर वीजा का, वो किसमें आएगा, भारत जीडीपी में आएगा। लंदन में जो है हाई कमीशन, वहां जो उत्पादन हो रहा है वो कहां आएगा, भारत में आएगा। ये तो ये अंतर्राष्ट्रीय जो रूल होते हैं हमें फॉलो करना होता है, फॉलो करना होता है। तो ये चार केसेस समझ में आ गया। अब जैसे हर एक देश का एसेट अगले देश में भी होता है, जैसे पाकिस्तान का एम्बेसी कहां, अमेरिका में, तो बहुत बड़ा जमीन है, बड़े मकान है, दूतावास होता भी बहुत बड़ा है। तो पाकिस्तान की आर्थिक समस्या बहुत ही गंभीर है और स्टाफ को सैलरी देने के लिए पैसे नहीं है, किसी तरह काम चल रहा है। तो वहां पे अभी पिछले छह महीने पहले पाकिस्तान ने तय किया कि दूतावास के एक हिस्से को बेचा जाएगा। कुछ मिलियन डॉलर आ जाएंगे तो सैलरी भी पूरा हो जाएगा और खर्चा भी चल जाएगा। तो जब बोली लगती है, ऑक्शन होता है, नीलामी, जो सबसे ज्यादा रेट लगाता है, तो पहली बार जो है जब पाकिस्तान ने नीलामी शुरू की तो तीन लोगों ने अप्लाई किया, बोली लगाई, दो इजरायली एक भारतीय। पाकिस्तान ने कहा इन लोगों को नहीं बेचेंगे, इन लोगों को नहीं बेचेंगे। फिर दोबारा जो है औने पौने दाम में किसी दूसरे व्यक्ति को बेच दिया गया। तो घरेलू क्षेत्र का मतलब समझ में आ गया, यानी जीडीपी का मतलब क्या है? एक देश की सीमा, घरेलू सीमा के भीतर उत्पादित वस्तु एवं सेवा का मूल्य एक साल के लिए। और भारत में क्या है, अप्रैल से मार्च तक चलता है। तो इसमें चार केसेज हैं, चार केसेज हो गए जहां उत्पादन भारत से दूर हो रहा है। पहला हवाई जहाज, दूसरा पानी वाला जहाज, तीसरा मछली पकड़ने वाला और चौथा एम्बेसी। और एक केस है जहां पे उत्पादन कहां हो रहा है, भारत के भीतर हो रहा है, लेकिन भारत के जीडीपी नहीं आता है, याद रहेगा। तो ये करेक्ट आपका जीडीपी का मतलब है। घरेलू क्षेत्र का मतलब समझ आ गया। कभी भी आप ये नहीं कहें, अब तो आपको ये भी समझ आ गया कि अगर आप स्टेटमेंट देते हैं कि किसी भी देश के भौगोलिक क्षेत्र के भीतर, कुछ समझ में आ गया होगा। तो ऐसा घरेलू क्षेत्र हमने क्यों वर्ड यूज किया, तो उसके पीछे कारण बहुत सिंपल है। कारण यह है कि हमारी इकोनॉमी कैसा परफॉर्म कर रही है उसका वो बेस्ट इंडिकेटर है। कौन? जीडीपी। हम उसमें उन सब चीजों को लेंगे, लेते हैं जो हमारी उत्पादन करने की क्षमता को बताता है, भले उत्पादन देश के भीतर हो रहा है या देश के बाहर। I hope समझ में आ गया।